Hello everyone students, how are you? Welcome to Talent Classes. आज हम लोग सीखेंगे पेरीमीटर और एरिया निकालेंगे। पेरीमीटर और एरिया कैसे निकालते हैं? ये आपका स्क्वायर फिगर है। स्क्वायर फिगर में क्या होता है, जो उसकी एवरी साइड होती है वो सेम होती है। स्क्वायर की जो एवरी साइड होती है वो क्या स्टूडेंट होती हैं, सेम होती हैं। तो स्टूडेंट देखिए, आपको 21 सेंटीमीटर दिया हुआ है, यानी 21 सेंटीमीटर ये साइड है तो 21 सेंटीमीटर ये भी साइड होगी, 21 सेंटीमीटर ये भी साइड है और 21 सेंटीमीटर आपकी ये भी साइड है। स्टूडेंट यहाँ पर आपकी जो साइड है उसे हम लोग एस से शो करते हैं, ये आपकी 21 सेंटीमीटर हो गई। अब हमें पेरीमीटर निकालना है। ये फिगर आपका कैसा है, स्क्वायर है, तो पेरीमीटर, पेरीमीटर को पी से शो करते हैं और स्क्वायर के लिए पेरीमीटर फार्मूला होता है फोर इंटू साइड, यानी four S, four into S की वैल्यू आपकी ट्वेंटी वन है, तो फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, एटी फोर सेंटीमीटर। ये आपका क्वेश्चन क्या आ गया, पेरीमीटर आ गया। अब हम लोग को एरिया निकालना है, एरिया को हम लोग कैपिटल ए से शो करते हैं और एरिया ऑफ स्क्वायर का जो क्वेश्चन फार्मूला होता है वो फार्मूला हमारा होता है साइड स्क्वायर, यानी हम इसे ले सकते हैं साइड इंटू साइड। साइड ही आपकी कितनी है, ट्वेंटी वन है, फिर इंटू ट्वेंटी वन है। अब अगर आप twenty one into twenty one का मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर हंड्रेड फोर्टी वन आएगा आपका सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका एरिया निकल आया। इसी प्रकार आपकी वन पॉइंट टू मीटर दी हुई है, आपको साइड दी हुई है, क्या दी है, साइड दी है। आप फिगर में शो करेंगे तो ट्वेंटी वन की जगह रिप्लेस कर दीजिए तो वन पॉइंट टू मीटर आ गई आपकी। और स्क्वायर की एवरी साइड क्या होती है, सेम होती है। यहाँ पर भी हम पेरीमीटर निकालेंगे, किसका, स्क्वायर का। फार्मूला हो गया फोर इंटू साइड, या तो हम यूं कहें पेरीमीटर की जितनी साइड होती है सभी को ऐड कर देते हैं। यहाँ पर फोर साइड है इसलिए हम फोर का मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, तो हम फोर का साइड में मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो four into one point two, four two जा एट, फोर वन जा फोर, तो फोर पॉइंट एट मीटर, ये आपका पेरीमीटर आ गया स्टूडेंट्स। हम लोग एरिया निकालेंगे, एरिया का फार्मूला होता है एस इंटू एस, यानी साइड को हम किससे शो करते हैं, स्मॉल एस से शो करते हैं। तो साइड हमारी कितनी है, one point two into one point two. अब आप इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा वन फोर फोर, डेसिमल के बाद एक नंबर है, इधर भी दूसरा नंबर है, तो यहाँ पर आ जाएगा one point four four metre square. ये आपका आंसर आया एरिया। ये वो क्वेश्चन सॉल्व हम करेंगे जो हमारे फार्मूले से रिलेटेड है और साइड हमें दी हुई है। फिर इससे हम लोग बात करते हैं find the perimeter and area of the rectangle. ये फिगर क्या है, रेक्टेंगल का है, लेकिन आपको जो Area पेरीमीटर निकालना है वो मिलीमीटर में निकालना है। किसमें निकालना? मिलीमीटर में। तो सबसे पहले जो ये सेंटीमीटर है इसे हम मिलीमीटर में चेंज करेंगे। तो स्टूडेंट्स वन सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं? वन सेंटीमीटर में टेन मिलीमीटर होते हैं। कितने होते हैं? टेन। तो ट्वेल्व में टेन का मल्टीप्लाई कर देंगे तो वन हंड्रेड ट्वेंटी मिलीमीटर आपका आ गया। फिर हम एट में भी टेन का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा? एटी मिलीमीटर। तो आपकी लेंथ क्या हो गई? वन हंड्रेड ट्वेंटी मिलीमीटर। और आपकी ब्रीथ क्या हो गई? Eighty millimetre. Rectangle की आमने सामने की साइड क्या होती है? सेम होती है स्टूडेंट्स। इसका Area निकालेंगे तो रेक्टेंगल के Area का फार्मूला होता है लेंथ इंटू ब्रीथ। लेंथ है 120, ब्रीथ आपकी क्या 80। आप मल्टीप्लाई कीजिए, दो जीरो ये ट्वेल्व एट जा ninety six, nine thousand six hundred millimetre square. ये आपका क्या आ गया? Area. पेरीमीटर निकालेंगे, पेरीमीटर में सभी साइडों को ऐड करेंगे। इसका एक हमारा फार्मूला भी है, टू ब्रैकेट में L plus B. Two length आपकी कितनी है? 120, ब्रीथ कितनी है? 80। आप इसे ऐड कर दीजिए तो टू इंटू वन ट्वेंटी में एटी ऐड करेंगे तो आपका आ जाएगा 200। तो 200 में आप टू का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो 400 मिलीमीटर ये आपका पेरीमीटर आ गया। तो इस प्रकार से फार्मूले बेस वाले क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करें। एनी प्रॉब्लम हो तो मेरे चैनल में कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत।